हेलो फ्रेंज आज हम BSC Math फर्स्ट येर के चैप्टर फर्स्ट चैप्टर फर्स्ट बेसिक कॉंशेफ्ट और इंट्रीगल कालेकुलास का एक्जाम्पल सेट वन गुरूब ए इंडिफिनिट इंट्रीगल्स संसे कुस्टों और 2 पास सब्कार में तो कुस्टों एंट्रीग इंट्रीगल्सलिकल्सट बारेगों । स्टिय में रत्षां कैसिेह भीं में हुए्पास कह स्ट॥ROपपरें श。 ओसिन में तो इंट्रीगल्सोंugen Felix लुग में बलादें का हुआ। solution यहां लेट करेंगे साइन के साथ 3 है तो साइन के कोफिशिएंट 3 को हम लेट करेंगे 3 कोल और कॉस्ट लेट करेंगे कॉस्ट के कोफिशिएंट को लेट करेंगे पोडिकल आर साइन डिना इसे हम बनमान लेते हैं और इसे 2 तो दोनों को इसक्वाइडिंग एंड एडिंग एंडिना इसे एडिंग साइन खाल एंडि और दोनों कावजिएंड जएडिंगा पोड़ साइडिंग तो इस आडिंग एंडिंग्या था आडिंग दोना लेट करेंगे 3 square plus 4 square square equal r into cos theta whole square plus r into sin theta. 3 square square होता है 9 and 4 square 16 equal r square into cos square theta plus r square into sin square theta and 9 plus 16 होता है 25. एकोल इसमें से हम r square कमोनी का लेंगे, r square, cos square theta plus sin square theta. चुकि हम जानते है, sin square theta plus cos square theta equal 1 होता है. तो plus में आगे पिछे, उससे कोई मतल में नहीं होता है. सेम यहाँ पे है, cos square theta plus sin square theta. तो हम अगर cos square theta plus sin square theta के दिएका 1 put करेंगे and r square into 1, तो r square होता है, तो हम यहाँ लिख सकते है, r square लिकर 25. and square को left से right ले जाएंगे, तो square root में कर मुड़ हो जाता है, तो यहाँ हम कर सकते है, r equal under root 25. and 25, 5 का square होता है, तो हम यह 5 लिख सकते हैं. तो यहाँ हमने r का मार निकाल लिया है, अब हमें, ठीटा का मार निकालने के लिए, हमें divide करना होगा. divided by equation, कि हमें 10 टीटा निकालना है, तो हमें equation 2 divided 1 करना होगा. तो, r into sin टीटा by r equal cos टीटा equal 4 by 3. r से r रिमोफ हो गया, तो sin टीटा by cos टीटा एक्वल होता है, 10 टीटा खम्या लिख सकते हैं, 10 टीटा equal 4 by 3. and theta को tan inverse 4 by 3. तो हमने r एंड ठीटा दोनों का मार निकाल लिया है, अब हम question solve करते हैं, तो question क्या था, integration of dx by 3 sin x plus 4 cos x. and हमने 3 equal क्या माना था, r cos टीटा है, तो हम question में put करेंगे, integration of dx by sin x को आगे कर लेते हैं, into 3 equal हमने माना है, r cos theta, plus cos x को आगे कर लेते हैं, तो cos into 4 को हमने माना है, r sin theta. integration, integration, dx by, अब हमें r कोमर निकालना हुआ, तो हम r कोमर निकालते हैं, तो हो जाएगा, sin x into cos theta, plus cos x into sin theta. जो कि हम जानते है, sin a into cos b plus cos a into sin b, equal होता है, sin a plus b. को में जानते ही, जो कि r constant है, तो इसे हम integration के बाहर निकाल लेंगे, तो 1 by r integration of dx चुकि यहाँ sin x into cos theta plus cos x into sin theta है तो इसे a and b मानते हुए तो यह हो जाएगा sin x plus cos theta तो यह हो जाएगा sin x plus cos theta एंड हम जानते हैं 1 by sin x सिकोल होता है cos x तो same यहाँ हम इसे convert कर देते हैं cos x में तो 1 by r integration 1 by sin x हो जाएगा cos x x के जगा यहाँ जो एंगल है वही हम लिखेंगे x plus b into dx चुकि हम जानते हैं integration of cos x into dx इकोल होता है log cos x minus cortex और इसी का एक और फर्मुला होता है log tan x y 2 आप चाहे तो यह दोनों में से कोई भी फर्मुला यूज कर सकते हैं तो हम यहाँ लॉग 10 x y log cos x y का cos x minus cortex फर्मुला पूट करके दिखाते हैं तो यहाँ हो जाएगा 1 by r and cos x का हो जाएगा log cos x cos x यहाँ x की जाएगल क्या है x plus b minus cot x plus b plus c c यानी consonant क्योंकि यह indefinite integral है तो अब यहाँ हम मान पूट करते हैं 1 by r का मान हमने इकाला था 1 by r का मान है 5 sorry friends यहाँ b नहीं theta तो मैं ठीटा कर देते हैं x plus theta and यहाँ भी x plus theta and x plus theta तो अब हम यहाँ r का मन पूट कर देए and अब हम theta का मन पूट कर देएं तो log coset x plus हमने ठीटा का मन के निकाला था tan inverse 4 by 3 plus sorry minus cot x plus tan inverse 4 by 3 plus 4 by 3 plus c यह हमने यह फर्मूला यूज किया तब अगर या हम वह वाला फर्मूला यूज करेंगे तो देखते हैं क्या निकलता है 1 by r into log tan x तो x के जगा हमारा एंगल है x प्लस थीटा by 2 plus c अब हम यहाम आनपूट करते हैं तो r का मान में निकाला है 5 तो 1 by 5 log 10 एक्स दिवाइट करेंगे तो यहां हो जाएगा x by 2 प्लस थीटा में डिवाइट करेंगे तो 1 by 2 into थीटा तो थीटा का मान में निकाला था 10 inverse 4 by 3 प्लस c यही एंसर हो गया आप दोनों में से जो चाहे वो यूज कर सकते हैं भी एंसर हम